हेलो फ्रेंड्स, आज हम धार्मिक यात्रा पे आए हैं। वैसे यह यात्रा में जो हमारा यह चैनल है, ये एजुकेशनल Travelling चैनल रहेगा और इसमें आपको पूरे Education के अकॉर्डिंग आपको हर एक तथ्यों की जानकारी भी दी जाएगी। किंतु क्योंकि यह चैनल का पहला वीडियो है, इसमें धार्मिक भी वीडियो रहेंगे और दूसरे ऐतिहासिक स्थल भी रहेंगे और ज्ञान विज्ञान से भी संबंधित जानकारियाँ दी जाएंगी। तो क्योंकि प्रारंभ हमेशा ईश्वर से किया जाए तो उससे बढ़िया और कुछ नहीं हो सकता है। तो हमारे इस वीडियो की सीरीज़ में, ज्ञान विज्ञान की सीरीज़ में, एजुकेशनल Travelling वाले इस वीडियो में आपको यह दूसरा वीडियो hinglaj mata के बारे में बताया जा रहा है। भाइयों बहनों, हमने ये जो hinglaj mata का मंदिर के बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में भी जानकारी दी, एक बार मैं फिर से आपको जानकारी दे रहा हूँ कि पूरे वर्ल्ड में तीन हिंगलाज, ये hinglaj mata का तीसरा मंदिर है। सबसे पहला और सबसे बड़ा मंदिर hinglaj mata का पाकिस्तान में है और यह सिंधी समाज के काफ़ी बड़े समूह का ईश इष्ट देव कहलाती हैं। hinglaj mata का मंदिर जो पाकिस्तान में है, उसमें कई मुस्लिम भाइयों का भी बहुत प्रबल आस्था होती है। इसलिए अक्सर नवरात्रि में वे hinglaj mata का तीर्थ यात्रा करते हैं और अक्सर पैदल यात्रा करते हैं। तब ये लोग कहते हैं हम नानी जी के हज को जा रहे हैं, नानी जी का हज कहा जाता है। hinglaj mata के तीन विश्व में प्रसिद्ध मंदिर में ये तीसरा मंदिर Narsinghgarh Rajgarh district में आता है और इस पहाड़ी पे बसा हुआ यह बहुत खूबसूरत मंदिर है और बड़ी शांति स्थापित है यहाँ पर। एक और दूसरा मंदिर है बाड़ी बरेली सुल्तानपुर जिला रायसेन में है। वह मंदिर भी hinglaj mata का मंदिर ही है और उसकी ज्योति भी पाकिस्तान के hinglaj mata के मंदिर से लाई गई है। तो इस तरीके से हम अब hinglaj mata के मंदिर का दर्शन करने जा रहे हैं, नरसिंहगढ़ के hinglaj mata का मंदिर का दर्शन करने जा रहे हैं। नरसिंहगढ़ के बारे में मैं पहले बता चुका कि यह पर्यटन के रूप में विकसित किया जा रहा है। अगर madhya pradesh सरकार इसको अति शीघ्रता से पर्यटन के रूप में विकसित करती है तो यह madhya pradesh के टॉप टेन में पर्यटक स्थल में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक खूबसूरत किला है जो कि हज़ारों साल पुराना है और इस किला किले का भी एक इतिहास है कि यहाँ के जो राजकुमार कुंवर हुआ करते थे उनका अंग्रेज़ों के साथ 1838 के आसपास, एग्जैक्ट डेट तो मुझे नहीं ध्यान में आ रही है अभी, उनके सीहोर में युद्ध हुआ था और वे शहीद हो गए थे। इसके अलावा नरसिंहगढ़ में बहुत अच्छी झील भी है और पहाड़ियों पे बसे हुए मंदिर भी हैं। यहाँ पर एक वन्य अभयारण्य भी है जिसको घूमा जा सकता है और पर्यटनों के लिए ही है। पहाड़ी पे बसे हुए इस माता hinglaj mata के मंदिर का हम दर्शन करने जा रहे हैं। इससे पहले मैं एक बार फिर से आपको बता दूँ कि नरसिंहगढ़ में बड़ा महादेव मंदिर बड़ा ही मनमोहक है और बड़ा ही शांति प्रदान करने वाला और मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला है। नरसिंहगढ़ में आप देख सकते हो कि ये पहाड़ियों से और बड़ा ही मनो, मनोहर सुंदर दृश्य आपको दिखाई देगा। जबकि हम अभी अप्रैल की लास्ट, बल्कि फर्स्ट मई है आज, फर्स्ट मई को हम यहाँ दर्शन करने आए हैं। आप देखिए मई के महीने के बावजूद भी कितनी यहाँ पर हरियाली आपको दिखाई दे रही है, जबकि अभी पतझड़ का मौसम होने के कारण हरियाली नहीं होनी चाहिए, फिर भी आपको हरा भरा यह नरसिंहगढ़ दिखाई देगा। आप देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा आपको यहाँ से नरसिंहगढ़ का आपको दिखाई दे रहा है। सामने जिस किले के बारे में मैं आपको जानकारी देना चाह रहा था, वह किला आपको यहीं से सामने से एक बार फिर से मैं दर्शन करवा देता हूँ। तो आपको दो चीज़ों के दर्शन यहाँ से करवा रहा हूँ। यहाँ सामने आप बहुत दूर पहाड़ी पर एक मंदिर देख रहे हैं। यह मंदिर भी बहुत सुंदर है, क्योंकि यहाँ से बहुत दूर है तो मेरी वहाँ अभी Travelling नहीं हो पाएगी। ये गणपति जी का मंदिर है यहाँ पर। और दूसरा आपको मैंने आपको बताया यहाँ का किला, यहाँ का किला भी बहुत अच्छा है और आप लोग चाहें तो विजिटिंग यहाँ पर भी कर सकते हैं। इसके अलावा अब हम hinglaj mata के मंदिर के लिए प्रस्थान कर रहे हैं। आप देखिए कि हम लगभग मंदिर की ओर पहुँच गए हैं, क्योंकि क्या होता है कि जानकारी के अभाव में लोग परेशान हो रहे होते हैं। जैसे मैं औरों के बारे में बात नहीं करूं, अपने बारे में बात करूं, क्योंकि hinglaj mata हमारी कुल देवी है और हमें कई बार जब मुसीबत में पड़ते हैं तो अपनी माँ को सच्चे हृदय से याद करते हैं तो माँ हमारे साथ आ जाती हैं। हमारी सारी दुविधाओं को माँ एक क्षणों में हर लेती हैं। तब मन में ऐसी प्रबल भावना पैदा होती है कि माँ के दर्शन करने के लिए जाया जाए, किंतु जानकारी की अभाव था। बाड़ी बरेली सुल्तानपुर हमारे भोपाल से काफ़ी दूर है, तो जाने में थोड़ा सोचना पड़ता था। किंतु एक और ये नरसिंहगढ़ में जब हमें पता चला कि ये तीसरा hinglaj mata का मंदिर है, तो हमें बहुत अत्यंत प्रसन्नता हुई और आज मैं उसके दर्शन के लिए यहाँ पर आया हूँ। तो मैं एक आपको दर्शन करवाने जा रहा हूँ।
आप जब भी।
तो आप hinglaj mata के दर्शन कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग थोड़ा लेट पहुँचे हैं, इसलिए हाँ क्योंकि हम बहुत लेट पहुँचे हैं, इसलिए मंदिर का क्योंकि एक नियम होता है तो इसलिए हम अंदर तो जा नहीं पा रहे हैं, किंतु बाहर से हम आपको दर्शन ज़रूरी करवा देते हैं।
नहीं नहीं आप उनको फ़ोटो खींचो ना प्रेम से कोई मना थोड़ी।
तो hinglaj mata जी के आप देख सकते हैं, दर्शन कर सकते हैं और यहाँ पर आ सकते हैं।
ना और भी
पंडित जी और थोड़ा मंदिर के बारे में बताएं, hinglaj mata जी के बारे में, क्योंकि हिंगलाज के माता का मंदिर एक तो पाकिस्तान में है जो सबसे बड़ा है।
या कोई शनि महाराज का।
नहीं, hinglaj mata का।
hinglaj mata mandir एक ही है।
अच्छा, ये नरसिंहगढ़ में एक ही है।
हाँ इससे कोई बड़ा वहाँ एक उधर है पाकिस्तान का आपने सुना होगा।
हाँ। कहाँ पर? हाँ हाँ।
एक गुजरात में है दूसरा और तीसरा स्थान ये है।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
बगल में भैरव महाराज का है।
अच्छा।
ये जो काली काली मूर्ति है ना वो भैरव महाराज की है।
हाँ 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 हाँ। एक बाड़ी बरेली सुल्तानपुर में भी है, तो हम वहाँ होके आए हैं।
और वो अलग अलग है स्थान सब।
अच्छा।
ये कुल देवी जो मानी जाती है।
हाँ।
जो राजा महाराजा है ना पुराने उनकी कुल देवी बोलते हैं इनको।
अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा, हमारी भी कुल देवी हैं hinglaj mata जी।
बस तो फिर।
हाँ।
अब आपके जो बुजुर्ग उनको जितना ज्ञान है अपन थोड़ी इतना ज्ञान है।
तो हाँ, नहीं सही है।
अपन तो पचास सत्तर अस्सी पचहत्तर साल से देख रहे हैं इसको मंदिर को।
अच्छा।
मेरी उम्र यहीं पैदाइश है मेरी। मैं जब से देख रहा हूँ पहले ये कुछ नहीं रहा।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
अब हो गया।
हम्म। तो बड़ा शांति प्रिय स्थान है ये।
हाँ।
हम्म।
बिल्कुल आपके लिए बात दुख नहीं और अच्छी बढ़िया मैं तो दिन भर बैठता हूँ भली कर बैठो मज़ा अच्छे लगता कोई किल्लरबाजी नहीं और किसी प्रकार का नशा पत्ता किसी प्रकार का नहीं।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा।
सिंपल काम।
हम्म।
प्रसाद चढ़ाओ दर्शन करो भजन करो।
हम्म।
प्रेम भले इधर एक खाना बनाने की जगह है।
अच्छा।
ये टंकी बन रही है इधर पानी की।
अच्छा।
नीचे ट्यूबवेल से पानी आता है।
अच्छा।
वो ट्यूबवेल लगी नीचे गवर्नमेंट सरकारी।
हाँ। तो मतलब यहाँ पिकनिक भी कर सकते हैं, पिकनिक के लिए भी आ सकते हैं लोग, खाना वगैरह बना सकते हैं।
जी। खूब आराम से। अरे वो जगह है ना उधर खाना बनाने को।
हाँ। अच्छा।
पानी व्यवस्था ये टंकी बन रही बड़ी ये ट्यूबवेल लग रही है।
अच्छा। हम्म।
और खूब हम तो भंडारा करते हैं नवमी को तो यहाँ सब सबको बिठा खाना खिलाते हैं।
हम्म। अच्छा।
चैत की नवमी कुमार की नवमी।
अच्छा, यहाँ बहुत भीड़ आती होगी नमी को।
पब्लिक बहुत आती है।
अच्छा।
जगह नहीं मिलती मतलब यहाँ तक नीचे तक भरा जाती जगह।
अच्छा। ये जो चित्र बने हुए हैं इन पे गुफाओं में, तो ये आज के हैं, ये भी पुराने हैं?
अरे पुराने ये तो अभी बनाया था जो जैसे आप आ गए आपने कोई प्रोग्राम करा आप बना गए कुछ भाई हम वहाँ से आए बनाने के लिए तो ये है उसमें।
हाँ। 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 अच्छा। कहीं सुना है शैल चित्र भी हैं यहाँ पर, ऐसा भी कोई स्थान है नरसिंहगढ़ में, सुना है हमने।
हाँ। ये है ना।
हम्म।
हाँ, यहाँ से। चलो ठीक है देख लो आप वहाँ बस ये सामने जो है।
तो ये आप देख रहे हैं कि भैरूनाथ भैरवनाथ का भी मंदिर है बगल में, और अब यहाँ से आपको hinglaj mata का मंदिर क्लियर दिखाई दे रहा है।
जैसा कि बताया गया कि आप यहाँ पर पिकनिक के रूप में भी आ सकते हैं और यहाँ पर पानी की और कंडों वगैरह की सभी प्रकार की व्यवस्था है। तो यहाँ पर अष्टमी और नवमी के दिन बहुत भीड़ होती है। ये देखिए, ये पानी की व्यवस्था है। तो जैसे पंडित से रिक्वेस्ट करेंगे तो वो नीचे से पानी का सप्लाई खोल देते हैं तो यहाँ तक पानी आ जाता है। तो आप यहाँ पर पिकनिक वगैरह भी कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर नल लगे हुए हैं तो पानी भी यहाँ से भी प्राप्त किया जा सकता है। देख रहे हैं कि जल की पूर्ण व्यवस्था इतनी ऊपर भी, ये देखिए आप आप जल भी यहाँ से ग्रहण कर सकते हैं और बहुत ही सुंदर समय यहाँ पर पहाड़ियों के बीच में आप आप बिता सकते हैं। ये इस तरीके का यहाँ पर व्यवस्था है, आप देखें। इसके अलावा ये यहाँ से भी है और उस साइड रोड जाने का है। तो देखते हैं हम जा पा रहे हैं तो मैं वहाँ से जाके आपको और दर्शन करवा देता हूँ। ये मैं यहाँ से निकल के आया हूँ। कहाँ से निकल के आया हूँ ये देखिए, ये देखिए मैं यहाँ से निकल के आया हूँ और यहाँ से ये सीढ़ी जाती है। तो थोड़ा यहाँ अपन दर्शन, यहाँ अपन देख लेते हैं। ये पर्यटन के हिसाब से विकसित किया गया है, ये पर्यटन के हिसाब से विकसित है। इसमें कुछ प्राचीन काल के शैल चित्र, जैसे मैंने कहा कि ये आपको Education के रूप में भी, क्योंकि वीडियो हम Education के लिए ही बना रहे हैं, ये एजुकेशनल और Travelling टूर है, ये आपको कुछ शैल चित्र दिखाई देंगे। और यहाँ पर भी ये आप देख सकते हैं, इसमें शैल चित्रों को मैं आपको बताऊंगा। ये अति प्राचीन शैल चित्र हैं। पहले मैं आपको इस पूरे के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। देखिए, यह शैल यहाँ लिखा हुआ है, मैं उसको पढ़ के सुनाता जा रहा हूँ। यह शै-, शैल श्रेय कंदराएं एवं विशाल गुफाएं आदिकाल पाषाण काल लगभग पच्चीस हजार वर्ष पूर्व, पच्चीस हजार वर्ष पूर्व निवास स्थली के रूप में आदि मानवों द्वारा उपयोग में लाई जाती थी। इन शैल श्रेयों में उपस्थित शैल चित्रों में उनकी जीवन शैली और आसपास हो रही घटनाओं को उनके द्वारा प्रदर्शित किया गया है। इनके निर्माण में विशेष प्रकार के लाल सफ़ेद पत्थरों को पीसकर, मिट्टी मिलाकर एवं वनस्पतियों के रसों के मिश्रण से बनाई जाती है। इन शैल चित्रों की खोज में नरसिंहगढ़ निवासी पुरातत्वविद डॉक्टर श्री जे डी त्रिपाठी ने की थी। वह गुफाओं को चिन्हित किया। इन शैल चित्रों में हाथी, मछली, सांड, हिरण, सुअर आदि व पक्षियों के चित्र बनाए गए हैं। hinglaj mata mandir शैल चित्र, ये आपने पूरा पढ़ लिया। एक बार फिर से आप इसको देख लो, ठीक है ना। मैं इसका एक अलग भी वीडियो बना रहा हूँ, पहले आप इसको देख लें। इसमें भी थोड़ा मैं शॉर्ट में बता दे रहा हूँ, किंतु इसके बाद वाले वीडियो में आप डिटेल देखिएगा। पहले मैं दो चार शैल चित्र इसमें बता के आप इसके बाद वाले वीडियो को देखिएगा। ये शैल चित्र देखिए आप, ये देखिए, और ये पच्चीस हज़ार साल पुराने शैल चित्र हैं। आप सोचिए पच्चीस हज़ार और ढेर सारे शैल चित्र हैं। आपको एक शैल चित्र में ये वाला बता रहा हूँ, देखिए ये आज के नहीं है, ये ये पच्चीस हज़ार साल पहले के शैल चित्र हैं, ठीक है ना। मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से करके भी आपको बता देता हूँ। इसका अलग से वीडियो मैं आपको बना के भेज रहा हूँ। hinglaj mata के मंदिर का यहाँ तक का हमारा सफ़र। जय हिंद, जय भारत।